Welcome back to my YouTube channel, इसका नाम है jitendra kumar verma IT support. और आज की जो ये वीडियो है, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि malware क्या होता है और ये कैसे काम करता है। देखिए, जो malware होता है हमारा एक तरीके का एक हार्मफुल प्रोग्राम होता है जो कि हैकर्स के द्वारा क्रिएट किया जाता है ताकि आपके सिस्टम्स में अब वो ईज़िली पेनिट्रेट करके और आपका डेटा को नुकसान हो सकता है या डेटा आपसे लीक कर सकें, इसलिए इस्तेमाल किया जाता है। बेसिकली जो हमारा malware होता है ये कैसे हमारे सिस्टम्स तक आता है, तो इसका मेन जो सोर्स होता है वो आपका या तो आप स्टोरेज डिवाइसेस जैसे लगा रहे हैं अपने सिस्टम्स में विदाउट एनी एंटीवायरस सॉफ्टवेयर, जैसे अपने आपके कोई computer है उसमें कोई एंटीवायरस नहीं पड़ा हुआ है और आप जो है कहीं से कोई पेन ड्राइव ला रहे हैं या हार्ड ड्राइव ला रहे हैं और अपने system में लगा रहे हैं, उसके ज़रिए भी malware आपके system तक आ सकता है। ठीक है, दूसरा तरीका जो हमारा malware हमारे system में कैसे पहुंचता है कि सपोज़ आपने कोई वेबसाइट को विज़िट किया, वेबसाइट पे विज़िट करते ही कोई पॉपअप आया, आपने उस पर क्लिक कर दिया तो वो रिडायरेक्ट करके दूसरी वेबसाइट पर लेके जाता है। ठीक है, तो उसके थ्रू भी हमारे कंप्यूटर सिस्टम्स के अंदर malware पेनिट्रेट कर जाता है। अब जो malware होता है इसके कई टाइप्स होते हैं, वो मैं आपको अगली वीडियोज़ में दिखाऊंगा, वन बाय वन बताऊंगा उसके क्या क्या टाइप्स होते हैं, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। फिलहाल इस वीडियो में हम बेसिकली जान लेते हैं कि एक्चुअली में होता क्या है। तो उस क्या करता है, उस सिस्टम्स के अंदर जब वो पेनिट्रेट कर जाता है तो वो क्या करता है, जो आपका जो मेलिशियस फाइल उसके अंदर डाल देता है और आपका जो डेटा है, जैसे कि आपके डॉक्यूमेंट्स हो गई, आपकी वीडियो फाइल हो गई, आपकी डॉक्यूमेंट फाइल हो गई, उसको वो धीरे धीरे चोरी करता रहता है और उस दूसरे system तक पहुंचा देता है, यानी कि हैकर के system तक पहुंचा देता है। तो ये जो है तरीका होता है जो हमारा malware है किस तरीके से ये पेनिट्रेट करता है, किस तरीके से हमारा डेटा चोरी कर सकता है। हो सकता है बहुत सारी नंबर ऑफ़ कॉपीज़ बना दे, रेप्लिकेट कर दे आपके system के अंदर, इतना इतना ज़्यादा रेप्लिकेट करे कॉपीज़ को कि आपका स्पेस फुल हो जाए। तो इस तरीके से क्या होता है कि आपके system को ये नुकसान पहुंचाता है। अब देखिए, ये जो हमारा malware है इससे बचने के लिए हमारे पास कुछ स्टेप्स हैं जो कोई हम ले सकते हैं। सबसे पहला हमारा जो स्टेप है वो यह है कि हम उन्हीं वेबसाइट को खोलें जो कि सिक्योर हैं और सही वेबसाइट हैं। अब वेबसाइट के अब जब आप वेबसाइट को सर्च करते हैं तो आपको सर्च बार पे दिखेगा कि एच टी टी पी एस लिखा हुआ है। एच टी टी पी एस जो वेबसाइट है यानी hyper text transfer protocol secure, उन्हीं वेबसाइट्स को खोलें और जो एच टी टी पी से हैं उनको मत खोलें क्योंकि वो सिक्योर नहीं होती हैं। दूसरा तरीका ये है कि आप जाके सिंपली अपने गूगल पर जाइए और वहाँ पर टाइप करिए वायरस टोटल, और जो भी वेबसाइट आपने खोली हुई है उसको वहाँ से उस लिंक को कॉपी करके उस वेबसाइट पर जाके पेस्ट कर दीजिए। ये जो तरीका है ये मैंने अपनी वीडियो में बताया हुआ है, वो मैं आपको आई बटन दे दूँगा, वहाँ जाके आप देख सकते हैं कैसे आप किसी भी वेबसाइट को या किसी भी फाइल को चेक कर सकते हैं कि मैलिशियस है कि नहीं। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि उसके पीछे उस यू आर एल के पीछे या उस वेबसाइट के पीछे कोई मलिशियस फाइल है कि नहीं, या कोई malware या कोई adware है कि नहीं, इसे चेक कर सकते हैं। तो दूसरा तरीका ये है कि आप उससे बचने के लिए आप क्या कर सकते हैं, अपने system के अंदर एंटीवायरस सॉफ्टवेयर डाल सकते हैं, जिसके अंदर एक एंटी malware फीचर होता है, जो कि जैसे ही आपके सिस्टम्स में एंटी malware पेनिट्रेट होता है या किसी के माध्यम से आता है, वो तुरंत उसको ब्लॉक कर देता है या उसको रिमूव कर देता है। तो ये तरीके थे जिनसे आप बच सकते हैं malware से और अपने system को सेव कर सकते हैं। तो ये मेरी छोटी जानकारी थी malware के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ऐसी जानकारी पाने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। Thank you for watching this video. Have a nice day. Goodbye.